जैश्रीराम भक्ति की ताकत के आज के एपिसोड में आप सभी का दिल से स्वागत है दोस्तो सुन्दर कांड के बारे में आप सभी तो जानते ही होंगे आज हम आपको सुन्दर कांड के बारे में कुछ जरूरी जानकारी देने जा रहे हैं जैसे के सुन्दर कांड कब और क्यों पढ़े तो बिना देर किये शुरू करते हैं आज के वीडियो को लेकिन उससे पहले आपको बता दे यदि आप हमारे नए दर्शक हैं तो क्रिपया हमारे भक्ति की ताकत इस यूट्यूब शैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकॉन प्रिस कर दीजिए ताके हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे चलिए तो अब जानते हैं के सुन्दर कांड कब और क्यों पढ़े रामकथा के मारमिक अंशों को समेटे हुए सुन्दर कांड अपने आप में अधभुत है इसमें जीवन की विविद दशाएं उनका कोमल और कठोर अंश आदर्श और यथार्थ की भावफूमी पर समस्याओं का समाधान इतने रम्य रूप में प्रस्तूत किया गया है कि पाठक उसमें अभीबुत होकर रह जाता है विभिन शुब अवसरों और शुब कारियों के आरंभ में सुन्दर कांड का पाठ कराने का विद्वानों द्वारा विशेश महत्व बताया गया है सुन्दर कांड पाठ कराने से मनोवांचित फल की प्राप्ति होती है तथा आ सुन्दर कांड में हनुमान जी ने अपने अनुपम साहस अतुलित बल और प्रखरतम बुद्धी के द्वारा सीता जी की खोज की थी अता यह अध्याय हनुमान जी की सफलता को दर्शाता है और उनके भक्तों को सतकार्य करते हुए जीवन में सफल होने की प्रेरणा देता है वास्तव में सुन्दर कांड एक भक्त की भव्य विजय का अध्याय है जो अपने इश्ट प्रभू श्री राम की क्रिपा और अपनी इच्छा शक्ती के बल पर अति विस्तृत समुद्र को लागने का चमत कार करता है इसी कारण राम चरित मानस के इस अध्याय को न केव फिश्ट्यों में ढूपते विक्ति को भी तिंके का सहारा बनकर उबार लेता है वो दुरगम और दुर्ष परिस्टितियों से संखर्श करने की ताकत प्रदान करता है और विश्वास दिलाता है कि जिस तरह पवनपुत्र हनुमान को याद दिलाने पड्यान आता है कि हम इस शक्ति को पहचाने और किसी तरह का समझोता किये बिना प्रतिकुल परिस्थितियों से लोहा लेने के लिए तैयार रहें जिस तरह भगवान हनुमान के मार्ग में बाधाएं आती हैं और प्रोलोभन भी मिलते हैं मगर वे इन दोनों से तटस्त अपने लक्ष की और उन्म सकने नहीं देता है मगर तकलीफ इस बात की है कि आज की समय में उर्जा के इस अपरिमित भंडार को खोलने और पढ़ने के प्रती समकालिन पीड़ी के भीतर उस तरह का आकर्शन नहीं दिख रहा है सुन्दरकांड रामचरित मानस का सबसे मनोहर अध्याय है जिस तरह महा जिसके श्रेष्ट होने की अवस्था का कारण का वर्णन करते हुए कहा गया है कि सुन्दरकांड में भगवान राम सुन्दर है पूरी कथा अति सुन्दर है इसके अलावा इसमें श्री हनुमान जी का पवित्र जीवन चरित्र है जो सेवकों के लिए कल्पवरुक्ष है तो दोस्तो अब आप जान ही गए होंगे कि सुंदर कांड का पाठ कब और क्यों किया जाता है। ऐसे ही महत्व पूर्ण वीडियोज के लिए भक्ती की ताकत इस यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहिए। आपको अगर ये एपिसोड अच्छा लगा हो तो कृपया इसे अपने मित्र और परीजनों के साथ में भी शेयर अवश्य करें। दोस्तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताईए। आपका दिन शुब हो जय श्री राम।